hello doston, swagat है एक बार फिर आपके अपने चैनल Parag boutique पर। देखिए दोस्तों, आज मैं आपके लिए इस प्रकार के प्लाजो पैंट की कटिंग लाया हूँ, तो इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिए। ये एक हैवी साइज की प्लाजो पैंट है और साइड में जेंट नहीं है, तो इसे किस प्रकार से काटेंगे ताकि आपका प्लाजो बिगड़े नहीं। चलिए शुरू करते हैं इसकी कटिंग। चलिए दोस्तों देखिए, आज मैं आपको प्लाजो की कटिंग सिखा रहा हूँ। मैंने इस प्रकार से पहले इसे पूरा प्रेस कर लिया है, क्योंकि प्रेस कर कर आप इस तरह के सल मिटा लीजिए पहले। ये मैंने पूरे सल मिटा दिए हैं प्रेस से, और प्रेस करने के बाद अब हम करेंगे प्लाजो की कटिंग। देखिए नाप, देखिए इसका नाप है लंबाई साढ़े उनचालीस इंच, कमर उनचालीस और हिप है इनकी फोर्टी सिक्स और पायचा इनका रहेगा गोल थर्टी फोर और हम लटक इसकी काटेंगे साढ़े बारह इंच। तो साढ़े बारह इंच पर लटक किस प्रकार से काटेंगे आप ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस कपड़े को देखिए प्लाजो पैंट में साइड में इसमें जॉइंट नहीं होगा, तो साइड में नहीं जॉइंट होने के कारण हम क्या करेंगे, जैसे हमें चौंतीस इंच इसकी मोहरी काटना है, जैसे चौंतीस इंच मोहरी कटिंग करना है तो हम इसे उन्नीस इंच पर ऐसे रख लेंगे। हमें साइड से इस पर जॉइंट नहीं देना है। ये रखा हमने, और इसी प्रकार से इस तरफ, ये दोनों तरफ रख दिया दोस्तों, ऐसे रख लीजिए। अब ध्यान दीजिए, इस तरफ भी हमें ऊपर तरफ भी उन्नीस इंच रखना है। यहाँ से देख लेंगे हम, ये उन्नीस, ये उन्नीस, ये उन्नीस उन्नीस को दोनों को ऐसे पकड़ लेना है। ये देखिए, प्लाजो पैंट को सही तरीके से बिछाना ज़रूरी है और बिछाने के बाद में आपको कटिंग करना ज़रूरी है। ये रख लिया हमने इस प्रकार से, बिल्कुल आराम से इसको सही रख लीजिए। मोड़ने का जो कपड़ा हम रखेंगे पौने दो इंच रखेंगे और पौने दो से हम इस प्रकार से उनचालीस लंबाई पर एक निशान लगा लेंगे। यहाँ पर ये लगा लिया हमने निशान। इनकी जो हिप है वो है फोर्टी फाइव इंच, यानी सवा ग्यारह इंच। तो सवा ग्यारह में हम क्या करेंगे, तीन इंच मिला देंगे। मैंने जैसे बरमुंडा कटिंग किया था तो आपको बताया था कि उसमें ढाई इंच मिलाएंगे, लेकिन ये हैवी साइज है तो इस पर हम मिलाएंगे तीन इंच। तीन इंच किस प्रकार से मिलाएंगे, जैसे सवा ग्यारह, सवा बारह, सवा तेरह, सवा चौदह इंच। तो इस प्रकार से आप तीन इंच बढ़ाकर यहाँ रख लीजिए। अब यहाँ से आप ऐसे निशान लगा लीजिए। लगा लिया निशान। लटक हम कितनी कटिंग करेंगे इनकी, साढ़े बारह और एक इंच दबाव का, तो साढ़े तेरह इंच पर।
ये साढ़े तेरह इंच पर हमारी लटक की कटिंग निशान लग गया। ऐसे ये हैवी साइज है इसलिए हम इस पर ज़्यादा लटक का लगा रहे हैं निशान। और यहाँ से इस प्रकार बस इतना सा है प्लाजो पैंट की कटिंग में। हैवी साइज की यदि बना रहे हैं तो इस प्रकार से आप कटिंग कर लीजिए। अब यहाँ देखिए कितना आ रहा है, ये ये हमारा आ रहा है थर्टी थ्री इंच और नीचे कितना है दोस्तों थर्टी फोर इंच। यहाँ पर ऐसे दोनों निशान लगा लीजिए। प्लाजो में यहाँ पर देखिए घुटने के पास हल्का सा शेप देते हुए ऐसे ऐसे राउंड कर दीजिए। अब इसमें क्या करिए, आप एक इंच का एक्स्ट्रा बढ़ाकर रख लीजिए इस प्रकार से यहाँ पर। ये देख लिया आपने। यदि हम इसमें साइड में सिलाई लगाते, जेंट देते तो इसका बैग हम उठाकर ऊपर रखते, लेकिन साइड में हम जेंट नहीं दे रहे हैं इसीलिए इसका बैग हम उठाकर नहीं रख सकते। तो जब आप साइड में सिलाई नहीं देंगे तो आप बैग को नहीं उठाएंगे, और यदि साइड में सिलाई दे रहे हैं आप तो पीछे जो बैग रहते हैं उन्हें एक इंच ऊपर उठा सकते हैं। तो ऊपर उठाने के बजाय हमने क्या किया, जैसे साढ़े बारह हमारी लटक आ रही थी तो हमने इसकी लटक साढ़े तेरह इंच पर रख ली। क्यों रखी? क्योंकि हमारा जो बैग ऊपर जाता था डेढ़ इंच वो नहीं जा रहा है, इसीलिए हमने इसकी लटक साढ़े तेरह इंच रखी। तो मैं जहाँ तक समझता हूँ आपको ये मार्किंग, ये नाप समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया होगा तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स पर जाकर कमेंट्स कर दीजिएगा। यदि आप मेरे चैनल पर पहले विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन अवश्य दबाइए ऑल के ऑप्शन के साथ। देखिए इसकी कटिंग करते हैं। ऐसे, और इसे यहाँ पर जो नीचे हमारा बढ़ती का है उसे छटका लगा लेंगे, इस प्रकार से डबल रखेंगे ऐसे, और यहाँ नीचे कर लीजिए इस प्रकार, और यहाँ पर लगा दीजिए एक सिलाई। ये बन गया हमारा प्लाजो पैंट की कटिंग। प्लाजो पैंट की कटिंग बहुत ही सरल और आसान है दोस्तों। अब देखिए जैसे इसकी कमर है उनचालीस इंच, तो हम इसके अंदर जो इलास्टिक डालेंगे वो डालेंगे चौंतीस इंच का, पाँच इंच कम करके, ताकि पाँच इंच हमारा स्टेपल हो जाता है इलास्टिक, उसी लिए तो हम इस पर चौंतीस का डालेंगे इलास्टिक। तो दोस्तों thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।